नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको YONO lite SBI mobile application के थ्रू आईपीओ में अप्लाई करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपके पास में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट है तो आप भी directly YONO lite SBI mobile application के थ्रू बहुत ही सिंपल तरीके से ipo apply कर सकते हैं। पहले आप लोग यूपीआई आईडी के थ्रू पेमेंट करते थे, काफ़ी बार आपको पेमेंट रिक्वेस्ट नहीं आती थी, देरी से आती है, तो इसका जो पेमेंट रिक्वेस्ट का जो झंझट है दोस्तों वो आपको यहाँ पे नहीं रहेगा। आप लोग तुरंत इस मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू आईपीओ का पेमेंट है वो कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस रहेगा दोस्तों। चलिए देखते हैं मोबाइल एप्लीकेशन की तरफ किस तरीके से हमें ipo apply करना है, क्या इसका कंप्लीट प्रोसेस है वो रहने वाला है।
दोस्तों, सबसे पहले आपको YONO lite SBI mobile application play store से डाउनलोड करके और इसको सिंपली आपको ओपन कर लेना है। दोस्तों, अगर आप लोग इसे फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो आपके पास में एसबीआई का जो नेट बैंकिंग का यूज़र नेम एंड पासवर्ड होता है वो आपके पास में होना चाहिए। इसी के थ्रू आप लोग इसमें लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपके पास में यूज़र नेम एंड पासवर्ड नहीं है एसबीआई नेट बैंकिंग का, तो आपको online S B I dot com की साइट पर जाके और आपको user I D and password create कर लेना है एंड उसके बाद में आपको इसमें लॉगिन कर लेना है। तो सबसे पहले हम लोग ipo apply करने से पहले इसमें लॉगिन कर लेते हैं। दोस्तों, जैसे ही आप लोग YONO lite SBI mobile application में लॉगिन करोगे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें आपको देखिए बीच में आपको व्यू बैलेंस का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अगर आप लोग अपना बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो सबसे पहले बैलेंस आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों नीचे की साइड में देखिए आपको एक रिक्वेस्ट का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप लोग आईपीओ में अप्लाई करना चाहते हैं, किसी भी आईपीओ में, चाहे मेन बोर्ड आईपीओ है या फिर एसएमई आईपीओ है, तो आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे की साइड में रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में देखिएगा दोस्तों सबसे ऊपर में आपको यहाँ पे देखिए आईपीओ इक्विटी अथवा राइट्स का ऑप्शन शो कर रहा है। तो सबसे ऊपर में आपको यहाँ पे आईपीओ इक्विटी राइट्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों आपके सामने तीन ऑप्शन शो करेंगे। एक अप्लाई आईपीओ का ऑप्शन शो करेगा, एडिट आईपीओ का ऑप्शन शो करेगा, एक आईपीओ हिस्ट्री का ऑप्शन शो करेगा। तो अगर आप लोग आईपीओ की हिस्ट्री चेक करना चाहते हैं, एडिट आईपीओ करना चाहते हैं, तो फिर आप लोग दोनों ऑप्शन के थ्रू कर सकते हैं। अगर आप लोग न्यू आईपीओ में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको सबसे फर्स्ट ऑप्शन अप्लाई आईपीओ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों देखिए आपके सामने न्यू आईपीओ में अप्लाई करने से पहले कुछ टर्म्स एंड कंडीशन दी गई है, आपको इनको रीड कर लेना है, आपको ऊपर स्लाइड करना है थोड़ा सा एंड आपको नीचे की साइड में एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे दोस्तों आपके सामने आईपीओ की लिस्ट शो करेगी। जो भी फिलहाल आईपीओ चल रहे हैं दोस्तों उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे शो की जाएगी। आप लोग जिस भी आईपीओ में अप्लाई करना चाहते हैं आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप लोग एसएमई आईपीओ में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको एसएमई सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप लोग मेन बोर्ड आईपीओ में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको मेन बोर्ड आईपीओ को सेलेक्ट कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों हम लोग एक एसएमई आईपीओ में अप्लाई करने वाले हैं, जैसे कि हम लोग हाई ग्रीन कार्बन लिमिटेड इस आईपीओ में हम लोग अप्लाई करेंगे तो इसको हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है एंड उसके बाद में आपको नीचे की साइड में गो के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप लोग गो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपको यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ऊपर स्लाइड करना है एंड उसके बाद में आपको यहाँ पे एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपको यहाँ पे कैटेगरी पूछी गई है सबसे ऊपर में, तो आपको यहाँ पे देखिए सेलेक्ट कैटेगरी इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है एंड उसके बाद में आपको अपनी कैटेगरी इंडिविजुअल यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप लोग कैटेगरी यहाँ पे सेलेक्ट करोगे एंड उसके बाद में आपको आईपीओ कंपनी की डिटेल शो करेगी कि कंपनी कौन सी है, कंपनी का एड्रेस क्या है, ओपनिंग एंड क्लोजिंग डेट क्या है, इसमें आपको क्वांटिटी कितने मिलने वाली है, आपका इसका जो शेयर का प्राइस है, upper price and lower price band है वो क्या है, वो आप लोग चेक कर सकते हैं। एंड उसके बाद में आपको ऊपर स्लाइड करना है। ऊपर स्लाइड करने के बाद में देखिए सबसे नीचे में आपको देखिए एक सेलेक्ट कैटेगरी में आपको इंडिविजुअल शो कर रहा है एंड उसके बाद में आपको applicant name and nick name ये शो कर रहा है, जिसमें आपको सेलेक्ट रजिस्टर्ड एप्लीकेंट शो कर रहा है। दोस्तों अगर आपको यहाँ ये ऑप्शन है वो तभी शो करेगा जब आपने इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा आपने अस्बा में रजिस्ट्रेशन किया है। तो अगर आपके पास में देखिए ऑलरेडी आपने रजिस्टर्ड नहीं किया है तो मैंने जो एसबीआई का नेट बैंकिंग से ipo apply करने का जो प्रोसेस बताया है उसमें मैंने आपको अस्बा रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस बताया है। तो आप लोग एक बार अस्बा पे रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, एक बार आपको रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद में आप लोग इसमें है नहीं अनलिमिटेड बार आप लोग यहाँ पे आईपीओ है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट रजिस्टर्ड एप्लीकेंट पे क्लिक करेंगे। मैंने ऑलरेडी दोस्तों अस्पा पे रजिस्ट्रेशन कर रखा है, तो हम लोग देखिए मेरा नेम यहाँ पे शो कर रहा है तो मैं इस पे क्लिक कर दूंगा तो मेरी डिटेल यहाँ पे शो की जाएगी। जैसे कि मेरा पैन कार्ड नंबर शो कर रहा है। उसके बाद में दोस्तों जैसे कि मैंने जो कौन से ब्रोकर का जो डीपीआईडी लगाई है यानी Demat Account नंबर लगाया है वो यहाँ पे शो करेगा डिपॉजिटरी अकाउंट नंबर। जैसे कि दोस्तों आप लोग कौन से ब्रोकर के थ्रू लगा रहे हैं, Zerodha, Upstox, Angel, Groww, कौन से ब्रोकर के थ्रू आईपीओ लगा रहे हैं उसका आपको यहाँ पे डीपी अकाउंट नंबर यहाँ पे एंटर करना रहेगा। डीपी अकाउंट नंबर आपको प्रोफाइल सेक्शन में मिलेगा, जो भी आपके पास में Demat Account है उसके प्रोफाइल सेक्शन में। तो हमने यहाँ पे डीपी अकाउंट नंबर एंटर किया हुआ है दोस्तों, जो कि अस्बा के रजिस्ट्रेशन करते समय हमने एंटर किया था। तो ऑलरेडी डिटेल मैंने यहाँ पे फेच कर लिया है दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए जो नीचे की साइड में कंटिन्यू का ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही हम लोग क्लिक करेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे कट ऑफ प्राइस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है सबसे ऊपर में, यानी आपको बिड सेलेक्ट करना है। उसके बाद में नीचे वाले ऑप्शन में देखिए यहाँ पे आपको क्वांटिटी सेलेक्ट कर लेना है कि कितनी क्वांटिटी के लिए हम लोग यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। तो इस आईपीओ में दोस्तों जो क्वांटिटी है वो है 1600 यानी 1600 क्वांटिटी है। तो हम लोग यहाँ पे क्वांटिटी है वो यहाँ पे एंटर कर लेते हैं 1600 क्वांटिटी। उसके बाद में देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर आना है।
सोलह सौ हमने यहाँ पे क्वांटिटी एंटर कर ली है एंड उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे जो अमाउंट पे करना रहेगा, वो पे करना रहेगा दोस्तों वन लैख ट्वेंटी थाउज़ेंड यानी एक लाख बीस हज़ार रुपये इसमें पेमेंट है वो करना पड़ेगा। आपको पता होगा दोस्तों S M E I P O के अंदर एक लाख के आसपास में पेमेंट करना होता है। एंड दोस्तों नॉर्मल मेन बोर्ड जो आईपीओ लगाते हैं, उसमें आपको पंद्रह हज़ार के आसपास में पेमेंट करना होता है। तो हम लोगों ने पेमेंट सेलेक्ट कर लिया दोस्तों, उसके बाद में नीचे में देखिए आपको डेबिट फ्रॉम अकाउंट, इस पर आपको सेलेक्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको अपना बैंक अकाउंट यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट की डिटेल है वो शो कर दी जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे दोस्तों, फिर से आपको देखिए डिटेल शो करेगी। आपने जो यहाँ पे डिटेल फिल की है, यानी बिड क्वांटिटी वगैरह, प्राइस वगैरह जो फिल की है वो आपको शो की जाएगी। नीचे की साइड में आपको यहाँ पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करोगे दोस्तों, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना है, देन आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही हम लोग यहाँ पे ओटीपी एंटर करके सबमिट करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा दोस्तों your request for IPO registered is आपको यहाँ पे सक्सेसफुली शो कर रहा है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे सिंपल तरीके से YONO lite SBI mobile application के थ्रू आप लोग यहाँ पे फर्स्ट आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं और आपका जो अमाउंट है यहाँ से डायरेक्टली है वो ब्लॉक कर दिया जाएगा। अगर आपका आईपीओ अलॉटमेंट होता है तो आपका डायरेक्टली यहाँ से जो पेमेंट है वो आपका कट जाएगा और आपके जो शेयर है वो आपके Demat Account में जो भी आपने डीपीआईडी अकाउंट नंबर यहाँ पे एंटर किया है उसमें आपके शेयर है वो क्रेडिट कर दिए जाएंगे और उसमें आप लोग शेयर सेल करके पैसा अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो सिंपल सा प्रोसेस है दोस्तों, सिर्फ आप लोग yono sbi के थ्रू आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली आईपीओ में अप्लाई है वो कर सकते हैं।